Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे ACILOC 150 TABLETS के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिकेशन के बेसिक यूज़ के बारे में, साथ ही जानेंगे उसका Dose वगैरह क्या होता है, उसके Side effects के बारे में जानेंगे और वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में सीखेंगे ये लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and VIDEO LECTURE PharmaRocks के ऐप ऊपर। अब आप disease and medicine related course भी PharmaRocks के ऐप पर एक्सेस कर पाएंगे कि जहां पे सीखे अलग अलग मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning and contraindications के बारे में, वो भी काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में एक साल तक। तो study material, test series and VIDEO LECTURES के लिए डाउनलोड करें PharmaRocks. Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझते हैं ACILOC 150 TABLETS के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिनको हम कहते हैं एच टू ब्लॉकर्स, कि histamine H two receptor antagonist जो मेडिकेशन है, यही क्लास का ये मेडिकेशन है ACILOC 150। और इसके अंदर जो सॉल्ट कंटेंट हम देखें कि सॉल्ट कंपोजिशन क्या है, तो वो है Ranitidine. कि Ranitidine के जो टैबलेट है इसके अंदर 150 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। और ये ACILOC 150 जो है उसका ब्रांड नेम है कि जिसके मैन्युफैक्चर हम देखें तो वो है कैडिला फार्मास्यूटिकल। और ये मेडिकेशंस बेसिकली क्या करती है, जो स्टमक एसिड जो हमारा होता है उसको रिड्यूस करने का काम करती है बॉडी के अंदर। कि जब ऐसी कोई बीमारियां होती है कि जिसके अंदर जो स्टमक एसिड इंक्रीज होता है या फिर कुछ ऐसे मेडिकेशंस होते हैं वो लेने के बाद कई बार स्टमक एसिड इंक्रीज होता है, तो ये मेडिकेशन वो सभी कंडीशंस के अंदर जो है वो यूज़ की जाती है कि जो हम आगे डिटेल में सीखने वाले हैं। तो कैडिला फार्मास्यूटिकल्स के बारे में हम जानें तो ये एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जिसका हेडक्वार्टर्स हम देखें तो अहमदाबाद गुजरात के अंदर है और वो 1951 में उसको जो है वो फाउंडेड किया गया था। उसके जो चेयरमैन हम देखें एंड मैनेजिंग डायरेक्टर तो वो है डॉक्टर राजीव गांधी, और जो फाउंडर हम देखें तो वो है इंद्रवदन अंबालाल मोदी, और इसका हेडक्वार्टर्स है अहमदाबाद गुजरात के अंदर। तो ये एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल ग्रुप है और मेन जो है वो उसका हेडक्वार्टर्स अहमदाबाद में। तो ये सब आप जो है वो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन रहेगी आपके लिए कि उसके चेयरमैन एंड एमडी की इन्फॉर्मेशन, फाउंडर्स कौन है और कब जो है उसको शुरुआत किया गया था।
तो what are H two blockers drug. अब आपके माइंड में ये सवाल ज़रूर होना चाहिए कि एच टू ब्लॉकर्स का मतलब क्या होता है। तो एच टू मतलब कि हिस्टेमाइन के एच टू रिसेप्टर और इनको ब्लॉक करने वाली दवाइयाँ मतलब कि एंटागोनिस्ट ड्रग्स, कि जिसको हम कहते हैं एच टू ब्लॉकर्स ड्रग। और ये मेडिकेशन स्पेशली क्या करती है, जो हिस्टेमाइन के जो रिसेप्टर जो होते हैं और उसमें भी जो एच टू रिसेप्टर होते हैं हिस्टेमाइन के, जो पेरिएटल सेल में होते हैं स्टमक के अंदर, तो इनकी इफेक्ट को ब्लॉक करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं। और ये क्लास के जो अलग-अलग दूसरे हम मेडिकेशन देखें तो वो एक फेमोटिडिन है, सिमेटिडिन है, निजाटिडिन है और ये रेनिटिडिन के जो आज हम सीख रहे हैं एसीलोक 150। तो ये मेडिकेशंस के पीछे आपने कुछ एक कॉमन देखा होगा तो वो लगता है टिडिन, T I D I N E. ये जो है वो सभी कॉमन है एच टू ब्लॉकर्स के अंदर। तो एच टू ब्लॉकर्स में टिडिन जो कॉमन रहता है कि फेमोटिडिन रहती है, सिमेटिडिन, रेनिटिडिन एंड निजाटिडिन। तो उसी में से आज हम डिटेल स्टडी कर रहे हैं ACILOC 150 के बारे में। तो एच टू रिसेप्टर क्या है वो अब आप समझिए। तो एच टू रिसेप्टर पहले तो होते कहाँ पे है, उनका लोकेशन क्या है, तो ये होते हैं स्टमक के अंदर। और स्टमक में भी ये जो उसके पेरिएटल सेल होते हैं वहाँ पे आप देखो ये हिस्टेमाइन रिसेप्टर जो है वो वहाँ पे प्रेजेंट है। और ये हिस्टेमाइन रिसेप्टर जो पूरा एक पाथवे तैयार होता है उसमें हेल्प करते हैं कि ये देखो यहाँ पे हिस्टेमाइन और ये एक पूरा आपको पाथवे दिखाई देगा कि ये पाथवे के थ्रू लास्ट में जो है वो गैस्ट्रिक एसिड जो है वो प्रोड्यूस होता है और वो हमारे स्टमक के अंदर जो है वो रिलीज होता है। तो ये पेरिएटल सेल क्या करते हैं, स्टमक एसिड को हमारे स्टमक के अंदर रिलीज करने का काम करते हैं और उसमें ये एच टू रिसेप्टर का इन्वॉल्वमेंट ये लोकेशन पे है कि जब ये एच टू रिसेप्टर यहाँ पे प्रॉपर मौजूद होते हैं और उनकी इफेक्ट के कारण ये पूरा पाथवे कंप्लीट होता है और ये पाथवे जब कंप्लीट होगा तो गैस्ट्रिक एसिड जो है वो प्रोड्यूस होता है और वो फिर स्टमक के अंदर सीक्रेट होता है। तो इनका काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है स्टमक एसिड के प्रोडक्शन में और उनके सिक्रेशन में। और ये स्टमक एसिड आगे जाके हमारे जीआई ट्रैक के अंदर जो हमारा स्टमक है वहाँ पे डाइजेशन वगैरह में हेल्प करता है कि जिसका मेन इंपॉर्टेंट है डाइजेशन की जो भी हम कुछ खाना खाते हैं वो अच्छे से उसका डाइजेशन हो जाता है, पाचन होता है। तो पाचन की जो क्रिया होती है उसमें ये स्टमक एसिड का रोल है और वो स्टमक एसिड के सिक्रेशन में रोल रहते हैं ये एच टू रिसेप्टर का। बट अब आप कंडीशन समझिए कि कुछ ऐसी बीमारियां होती है या फिर कुछ ऐसे मेडिकेशंस होते हैं कि वो लेने के बाद ये एसिड एक्सेसिव सिक्रेट होता है कि जो नॉर्मल सिक्रेट होता है जिन लोगों को, तो उनको कोई मेडिकेशन लेने की ज़रूरत नहीं रहती। बट ये गैस्ट्रिक एसिड की अमाउंट समझो कि बढ़ती जाती है, इंक्रीज होती जाती है, तो वो जो है वो अलग-अलग प्रॉब्लम्स करता है। जैसे कि डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स होते हैं और डाइजेस्टिव प्रॉब्लम में एक प्रॉब्लम होता है जीईआरडी का, कि जिसको हम गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज कहते हैं। एसिड रिफ्लक्स होना मतलब कि यहाँ पे समझो कि यहाँ तक थोड़ा नॉर्मल एसिड हो, कि यहाँ पे जो है वो नॉर्मल लाइन है स्टमक एसिड के प्रोडक्शन नहीं, बट ये देखो ये एसिड जो है वो यहाँ पर तक है, तो इसको हम कहेंगे कि काफ़ी हाई अमाउंट में यहाँ पे एसिड है। अब और उसका लेवल बढ़ेगा तो क्या होगा कि ये ऊपर की ओर जो है वो रिफ्लक्स होगा इसोफेगस की ओर, कि जिसके कारण जीईआरडी होता है। या फिर आप कोई ऐसी पोजीशन में सोते हैं तो भी ये एसिड जो है वो ऊपर की ओर जो है चढ़ता है, तो जिसको हम कहते हैं एसिड रिफ्लक्स। तो उस वक्त कि जब एसिड बहुत ज़्यादा है तो उसी के कारण वो रिफ्लक्स होता है। हाइपर एसिडिटी जैसी कंडीशन है, पेप्टिक अल्सर की कंडीशन है, एसिडिटी या वगैरह प्रॉब्लम के जिसके अंदर ये एसिड की मात्रा जो है वो आपकी बॉडी के अंदर बढ़ती है। मेन कंक्लूजन यही है कि एसिड जब बढ़ता है तो वो एसिड को कम करने के लिए ये मेडिकेशन बेसिकली जो है वो हम यूज़ करते हैं। तो एसीलोक 150 का मेन बेसिक यूज़ यही है, because ये रेनिटिडिन उसके अंदर है और रेनिटिडिन जो है वो एच टू रिसेप्टर ब्लॉकर के तौर पे काम करता है। तो ये मेडिकेशन जो एक्सेसिव स्टमक एसिड का जो प्रोडक्शन होता है उसको ट्रीट करने के लिए और साथों साथ उसको प्रिवेंट करने के लिए भी यूज़ किया जाता है। Because आपने कई बार देखा कि बहुत सारे ऐसे मेडिकेशंस के साथ कॉम्बिनेशन में ये टैबलेट्स भी दिए जाते हैं, तो उसके पीछे रीज़न ये होता है कि वो जो आप मेडिकेशन ले रहे हैं कोई, तो उसके कारण जो है वो कई बार स्टमक एसिड जो है वो ज़्यादा प्रोड्यूस होता है, तो उस वक्त आपको एसिडिटी रिलेटेड प्रॉब्लम ना हो इसलिए ये टैबलेट्स जो है वो प्रिस्क्राइब किया जाता है कि एसिडिटी के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, जीईआरडी के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, पेप्टिक अल्सर डिसीज़ के जिसको हम कहते हैं पीयूडी, तो पीयूडी के इलाज में भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। अगर किसी को इंडाइजेशन जैसे कंडीशन है, डिस्पेप्सिया जैसी कंडीशन है कि जिसको हम कहते हैं अपसेट रहना स्टमक, तो ये सभी कंडीशन को ट्रीट करने के लिए ये टैबलेट यूज़ किया जाता है। स्पेशली जिनको एसिडिटी का प्रॉब्लम होता है कि एसिड जो है वो बहुत ज़्यादा बनता है उनकी बॉडी के अंदर, तो उसको फिर से नॉर्मल करने के लिए एसिलोक के जो ये टैबलेट है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। अब समझते हैं उसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन के किस सेक्शन से ये काम करता है ये मेडिकेशन। तो ये क्या करता है, एच टू रिसेप्टर जो है उसको ब्लॉक करता है कि ये टैबलेट का समझो कि हम Dose हम देखें सिंपली, तो ये मेडिकेशन जो है वो पेशेंट दिन में ज़्यादा से ज़्यादा दो बार जो है वो ले सकता है, कि एक मॉर्निंग में ले सकते हैं आप, फिर नाइट में, तो दिन में दो बार और एटलीस्ट एट से लेकर बारह घंटे का जो है टाइम इंटरवल पे ये मेडिकेशन जो है वो यूज़ कर सकते हैं। कि अगर समझो कि ये मेडिकेशन का जब आप एक Dose लेते हैं 150 मिलीग्राम, तो फिर ये मेडिकेशन क्या करती है, ये जो हिस्टेमाइन के जो जो रिसेप्टर है उसकी इफेक्ट को ब्लॉक कर देता है। अब यहाँ पे हिस्टेमाइन नहीं होगा तो आगे ये पाथवे जो है वो पॉसिबल नहीं होगा, और ये पाथवे जब रुक जाता है तो गैस्ट्रिक एसिड का जो प्रोडक्शन है वो होने लगता है कम। के जितने जितने ये एच टू रिसेप्टर बंद होते जाते हैं उतना आगे जाके जो है वो गैस्ट्रिक एसिड का प्रोडक्शन जो है वो क्या हो जाएगा, कम होता जाएगा, कि जिससे आप ये मेडिकेशन लेने के बाद ऐसा फील करेंगे कि एसिडिटी जो है वो आपकी रिड्यूस हो रही है, एक्सेसिव एसिड जो प्रोड्यूस होता था वो काफ़ी कम हो जाएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा दिन में दो टैबलेट ही लेनी चाहिए, और वो भी एटलीस्ट एट से लेकर बारह घंटे के टाइम इंटरवल पर। अब उसके Side effects समझते हैं। तो Side effects के कारण कॉन्स्टिपेशन जो है वो हो सकता है कि ये मेडिकेशन जो है वो आपको कॉन्स्टिपेशन करवा सकती है, कब्ज़ हो सकता है आपको ये लेने के बाद। कुछ केसेस के अंदर डायरिया देखने को मिलता है, मतलब कि ये अल्टरनेटिव कंडीशन है कि कुछ लोगों को उससे कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, कुछ लोगों को डायरिया जैसा फील होता है। फिर डिफ़िकल्टी इन स्लीपिंग, कि रात को मतलब कि सोने में आपको डिफ़िकल्टी हो, लेट नाइट तक आपको नींद ना आए, ऐसी कंडीशन कई बार हो सकती है। ड्राई माउथ, कि आपका जो माउथ है उसमें आपको फील हो कि ड्राइनेस फील हो, कि जिसको कहा जाता है ड्राई माउथ की कंडीशन, सलाइवरी सिक्रेशन कम हो सकता है, तो ऐसे प्रॉब्लम के कारण ड्राई माउथ जैसा फील करते हैं आप ओरल कैविटी के अंदर। स्किन जो है वो कई बार ड्राई हो सकती है कि आप जो आप फेस करो तो आपकी जो बॉडी की जो स्किन है आपको ऐसा लगे कि ड्राई हो रही है, तो कुछ ऐसे Side effects डेवलप होते हैं जिसके कारण फिर हेडेक जैसा फील करते हैं कुछ लोग कि जिनको सरदर्द जैसा जो है वो फील होता है। रिंगिंग इन द ईयर्स, कि अगर ये मेडिकेशंस आप लंबे समय तक लेते हैं तो कुछ केसेस के अंदर ये कंडीशन जो है वो देखी जाती है कि कान के अंदर कोई रिंग बज रही है, ऐसा आपको जो है वो फील होता है कि जिसको रिंगिंग इन द ईयर्स कहा जाता है। और कुछ केसेस के अंदर रनी नोज, कि नो नोज में से जो है वो पानी आना या फिर जैसे सर्दी जुकाम होता है और उस वक्त रनी नोज होता है, ऐसी कंडीशन कई बार फील होती है। अब उसके कॉन्ट्राइंडिकेशंस एंड वार्निंग्स के बारे में समझे तो प्रेगनेंसी में उसको यूज़ करे या ना करे। तो यहाँ पे आप देखो कि प्रेगनेंसी कैटेगरी बी है ये मेडिकेशन की, सेफ है, बट अगर आपको एच टू ब्लॉकर्स मेडिकेशंस की हाइपर सेंसिटिविटी, अगर आप टिडिन वाले कोई भी मेडिकेशंस यूज़ करते हैं कि रेनिटिडिन है, सिमेटिडिन, निजाटिडिन या फिर फेमोटिडिन, तो एसीलोक 150 में हमने जाना कि रेनिटिडिन है, और अगर आपको ये एच टू ब्लॉकर्स की एलर्जी है, हाइपर सेंसिटिविटी है, तो ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। फिर सीवियर लाइफ थ्रेटनिंग रिएक्शंस हो जाती है आपको, मतलब कि एनाफाइलैक्सिस रिएक्शंस देखने को मिलती है कि अगर आप एच टू ब्लॉकर्स मेडिकेशंस लेते हैं तो ये मेडिकेशन को लेना अवॉइड करें। और तीसरी प्रेगनेंसी के अंदर हम बात करें तो ये कैटेगरी बी के अंदर आती है, सो सेफ है प्रेगनेंसी के दौरान लेना। बट कंडीशन ये कि अगर आप ये मेडिकेशंस लेके बाद आपको कॉन्स्टिपेशन जैसा फील होता है या फिर डायरिया जैसा फील होता है तो प्रेगनेंसी में उसको लेना जो है वो तुरंत बंद कर देनी चाहिए और उसके ऑप्शन में आप दूसरे मेडिकेशंस या फिर एंटासिड सिरप वगैरह जो है वो ले सकते हैं अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान जो है वो एसिडिटी वगैरह फील होती है। तो खास ये ध्यान रखना है कि अगर आप प्रेगनेंसी में लेते हो तो वो देखें कि कोई आपको साइड इफ़ेक्ट ना हो रही हो कि जिससे कोई प्रॉब्लम हो, तो प्रॉपर आपके गायनेकोलॉजिस्ट को एक बार कंसल्ट करके ही प्रेगनेंसी में ये मेडिकेशन को लेनी चाहिए। तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करिए PHARMAROCKS के ऊपर जाने मेडिसिन के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning, contraindications वगैरह एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो दवाइयाँ की जानकारी आपको पूरी मिलेगी, वो भी सरल भाषा में। तो एक्सेस करिए ये लेक्चर्स के पीडीएफ, पीपीटीज, वो भी अफोर्डेबल प्राइस में डाउनलोड करके PHARMAROCKS एप्लीकेशन। तो लेक्चर नोट्स के लिए डाउनलोड करें PHARMAROCKS ऐप, व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 नंबर पे, एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lectures PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। So good luck and all the best.